दोस्तों, MARUTI SUZUKI ने स्विफ्ट का सीएनजी मॉडल लॉन्च कर दिया है। MARUTI SUZUKI की कार अपने पहले मॉडल से काफी ज्यादा बेहतर दिखती है, लेकिन इसमें बहुत सारे बड़े चेंजेस किए गए हैं। MARUTI SUZUKI ने एक ऐसी कार बनाई है जो स्पोर्टी है, ड्राइव करने के लिए मजेदार है और अभी तक एक छोटे परिवार के लिए काफी ज्यादा बेस्ट है। स्विफ्ट को पहले भी बहुत पसंद किया जाता रहा है और अब नए चेंजेस के साथ तो ये और भी ज्यादा धांसू होने वाली है। तो चलिए, अगर आप भी मारुति की गाड़ियों के दीवाने हैं तो अभी से कर दीजिए इस वीडियो को एक लाइक, और अगर आप हमारे चैनल Real Auto News पर नए हैं तो फटाफट से ऐसी ही ऑटो न्यूज़ मिस ना करने के लिए चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। सबसे पहले मारुति स्विफ्ट के सीटिंग कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो ये 5 सीटर कार है, ऐसे में इसमें 5 लोग बैठ सकते हैं। अब मारुति स्विफ्ट के इंजन स्पेसिफिकेशन की अगर हम बात कर लें तो नई स्विफ्ट कार में 1.2 लीटर dual jet petrol engine दिया गया है, जो कि 90 पीएस की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। बेहतर माइलेज के लिए कंपनी ने इसमें इंजन के साथ साथ आइडियल स्टार्टअप स्टॉप फीचर भी दिया है। इंजन के साथ इसमें 5 स्पीड मैनुअल और एएमटी गियरबॉक्स का ऑप्शन रखा गया है। स्विफ्ट में 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ सीएनजी का भी ऑप्शन रखा गया है, जिसका पावर आउटपुट 77.5 पीएस पर 98.5 न्यूटन मीटर है। इसके दो वेरिएंट वीएक्सआई और ज़ेडएक्सआई में सीएनजी किट दी गई है। मारुति स्विफ्ट को 4 मुख्य वेरिएंट्स में लॉन्च किया जा रहा है, स्विफ्ट LXI, VXI, ZXI और Z प्लस। सभी वेरिएंट्स दोनों में ही उपलब्ध हैं, 1.2 लीटर पेट्रोल और 1.3 litre diesel engine, 5 speed manual gearbox के साथ मानक के रूप में। इसके अलावा V, Z और Z प्लस एक वैकल्पिक स्वचालित मैनुअल गियरबॉक्स यानी कि एएमटी के साथ भी मिलेंगे आपको। माइलेज की अगर मैं बात करूँ तो इसका 1.2 लीटर डीजल इंजन 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ जो आता है ये 23.20 किलोमीटर प्रति लीटर की रेंज प्रदान करता है, जबकि इसका एएमटी गियरबॉक्स का जो ऑप्शन आता है वो 23.76 किलोमीटर प्रति लीटर की रेंज प्रदान करता है। साथ ही स्विफ्ट सीएनजी वेरिएंट की बात करूँ तो ये 30.90 किलोमीटर प्रति लीटर तक की रेंज प्रदान करती है। अब अगर फीचर्स की बात करूँ तो इसमें नए 4.2 inch colour drive display, cruise control, 7 inch touch screen infotainment system, height adjustable driver seat, auto AC और एलईडी डीआरएल के साथ एलईडी हेडलैम्प जैसे फीचर्स दिए गए हैं। साथ ही सेफ्टी फीचर्स के तौर पर पैसेंजर्स की सुरक्षा के लिए इस कार के एएमटी वेरिएंट में इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल और हिल होल्ड कंट्रोल जैसे फीचर्स दिए गए हैं। इसके अलावा इसमें प्री फेसलिफ्ट मॉडल की तरह ही ड्यूअल फ्रंट एयरबैग, ईबीडी के साथ एबीएस और रियर पार्किंग सेंसर जैसे फीचर्स भी मिलना जारी रहेंगे।
सेगमेंट में इस मारुति कार का मुकाबला Hyundai Grand i ten Nios और रेनो ट्राइबर से रहने वाला है। मारुति स्विफ्ट की प्राइस की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसका प्राइस तीन लाख से शुरू होकर चार लाख पचासी हजार तक जाता है। मारुति स्विफ्ट कुल ग्यारह वेरिएंट्स में उपलब्ध है। स्विफ्ट का बेस मॉडल एल और top variant Maruti Swift Z X I plus dual tone A M T है और इसकी प्राइस चार लाख पचासी हजार है। आपको कैसी लगी है ये कार हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आया है तो इसको कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर और लाइक। फिलहाल thank you for watching.